Hey guys, I welcome you all to the aimersacademy. My name is Swatantra Gupta and I'm your faculty of English. So, chapter Hey guys, I welcome you all to the aimersacademy. My name is Swatantra Gupta and I'm your faculty of English. So, आज हम लोग चैप्टर टू में आ चुके हैं और यहाँ पे भी कुछ सारे रूट वर्ड्स को डिस्कस करेंगे, उनसे जितने वर्ड्स बन सकते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। जितने भी सेशंस हैं उन सेशंस में से अभी हम पर्सनैलिटीज़ की बात करेंगे, कैसी कैसी पर्सनैलिटीज़ हमारे चारों तरफ होती हैं, उनको कैसे लर्न करना है और उनसे रिलेटेड सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स क्या होते हैं, वो सारी बातें भी हैं। अगर आज बात करें तो आज इन दोनों का काम थोड़ा ज़्यादा रहेगा। तो एंथ्रोप्स होता है, इसका मतलब होता है मैनकाइंड, ठीक है, और फिर होता है मिसीन, इसका मतलब होता है टू हेट यानी कि नफरत। ये बातें तो हो गई, मतलब ये आगे या पीछे कहीं लगेंगे। अब आगे लगता है तो मैंने आपको बताया था कि वो प्रीफिक्स होता है, बाद में लगता है तो क्या लगता है, हम उसे सफिक्स कहते हैं। तो ये बातें तो हमने सीखी हुई थी, तो उन सब में नहीं जाते। लेकिन अब आपके लिए कुछ अच्छी बातें देखिए, आपसे जितने भी सेशंस होंगे, ठीक है, वहां पे मैं आपको स्टार्टिंग में ही कुछ वर्ड सिखा दूंगा। क्यों सिखा दूंगा, उसके पीछे का रीजन, let's say आपको गायनी मिलता है, ठीक है, तो मैंने आपको अगर एक बार बता दिया गायनी का मीनिंग क्या होता है, या आपको ये पता चल गया it is related to woman, ठीक है, या फीमेल या फिर गर्ल, तो आप कभी भी वर्ड्स को देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि भाई कुछ हो ना हो, लेकिन ये या तो नेम बता रहा होगा या फिर पर्सनैलिटीज बता रहा होगा या फिर प्रोफेशन बता रहा होगा, है ना। और जब ये सारी बातें बता रहा होगा तो ये सब के सब नाउन बनेंगे, और अगर नाउन बनेंगे तो यहाँ पे प्रॉब्लम नाउन रिलेटेड ही होगी। कुछ समझ में आया? तो इसका मतलब है कि मैं जितने वर्ड्स बताऊंगा वो बहुत ध्यान से समझना। तो चलो टाइम नहीं बर्बाद करते, समझते हैं। तो जैसे आपके सामने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, misene, gyne, andros, gamos, anthropos, mono, bi, poly and philen, या फिल भी आपको मिल सकता है। तो देखिए सर, जब मिसीन मिले, ठीक है, या मीसो मिले, मीसो वो शॉपिंग वाला नहीं है, तो इसका मतलब हेट से है। मतलब जब भी आप किसी से नफरत की बात करो या डिसलाइक की बात करो, मतलब आप उसे पसंद नहीं करते, लेकिन उसका जो इंटेंशन होगा वो काफी ऊपर होगा, बहुत ज्यादा वाली चिढ़ हो जिससे, तब आप मिसीन वर्ड यूज करते हो, ठीक है। फिर आता है गायनी। गायनी कभी भी मिलेगा तो आपको प्रीफिक्स के तौर पे मिलेगा, प्रीफिक्स मतलब आपको पता है, एंड ये वुमन से रिलेटेड है। आप फीमेल कहिए, आप गर्ल कहिए, आप महिला कहिए, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। अब यहाँ से डॉक्टर का बात आती है, तो ये वर्ड्स को भी हम लोग आगे देखेंगे कैसे कैसे वर्ड्स बनते हैं। इसी तरीके से फिर एंड्रॉज आता है, तो यहाँ पे जब भी आएगा तो हम मेल की बात करते हैं। फिर आता है gamos. Gamos is related to marriage, यानी कि जब भी शादी वगैरह की बात कर रहे होंगे तो यहाँ पे बात गैमोस की आती है। अच्छा, पूरा का पूरा ऐसे गैमोस ही लगा मिलेगा क्या? ऐसा जरूरी नहीं है, अमूमन आपको गैमी वर्ड लगा मिल सकता है पीछे, ठीक है। आ, फिर होता है एंथ्रोपॉस, तो मतलब ये मैनकाइंड से जुड़ा है, यानी व्यक्ति से जुड़ा है, या कह सकते हैं इनकी रेस से जुड़ा है, या पूरी की पूरी जो एक कॉमनैलिटी बढ़ती है उस पर पढ़ा है। उसके बाद मोनो, तो मोनो का मतलब एक होता है। कभी भी आपको लगा मिल जाए मोनो, तो जैसे मोनोथीज्म होता है तो आप उसको कह सकते हो कि सिर्फ एक पर्सन से या एक रिलीजन से, एक थिंग से, एक वस्तु से इससे जुड़ा होगा, उसका मतलब मोनो है वहाँ पे, ठीक है। बाई मतलब टू, ठीक है। अ, फिर पॉली प्लस मैनी, यानी काफी ज्यादा लोग हों तब हम पॉली यूज करते हैं। एंड then फिलीन या फिल मिल जाए तो वहां पे टू लव होता है, यानी प्यार की बात करी जाती है। प्यार का मतलब हमेशा रोमांस नहीं होता, इस बात को भी याद रख लेना, ठीक है। अभी कैसे होगा वो मैं आपको आगे बता दूंगा, लेकिन आज हम लोग थोड़ा सफिक्स की भी बात कर लेते हैं, कुछ कॉमन सफिक्स। पहले मैंने आपको प्रीफिक्स बताए थे और मैंने वहां बताया था कैसे वो सब के सब नाउन बने। आज हम बात करेंगे सफिक्स की और ये एडजेक्टिव्स बनते हैं, ठीक है। अच्छा एक बात और बता देता हूँ सर, जैसे ये लिखा है एडजेक्टिव, कुछ लोग इसे बोलते हैं एडजेक्टिव। याद रखिएगा ए और जे के बीच में डी अगर मिले तो आप उस डी को साइलेंट कर देना। इसीलिए जब हम इसको बोलते हैं तो एडजस्ट होता है, एडजस्ट नहीं होता। और यहाँ पे अगर हम एम ई एन टी लगाएं तो एडजस्टमेंट होता है, एडजस्टमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी सी बातें हैं, हम लोग सीखते जाएंगे। तो चलिए समझते हैं। अब देखिए जैसे आपको ऐसे सफिक्स दिख रहे हैं ना, ए बी एल ई या आई बी एल ई, वैसे इसको मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, फिर मैंने ए एल बताया, एफ यू एल बताया, तो इनको भी देखते हैं इसका मतलब क्या होता है। अगर किसी वर्ड के, शब्द के लास्ट में ए बी एल ई या आई बी एल ई आपको लगा मिल जाए तो समझ लेना कैपेबल ऑफ बीइंग है, मतलब उस चीज को किया जा सकता है या वो चीज हो सकती है, कुछ ऐसा सेंस निकलेगा। मेरी बात याद रखना, मैं कभी भी टेक्निकल नहीं जाता, तो ये मत सोचना कि ये क्या बता रहे हो। आप बस एक कॉमन सेंस डेवलप करो, फिर धीरे धीरे जब लास्ट सेशन में पहुंचोगे ना तो इतनी टेक्निकलिटी दे दूंगा कि समझ में भी आएगी, ठीक है। अभी आपको ऐसे समझना है कि आप रास्ते में चल रहे हो और आपको कुछ दिखा तो आपको उसका सेंस समझ में आ रहा है, मीनिंग भले ना पता हो, ठीक है। धीरे धीरे मैं काम करूंगा। अब यहाँ पे जैसे कैपेबल ऑफ बीइंग हो गया, अब आप एग्जाम्पल देखिए, एडिबल, प्रेजेंटेबल, क्रेडिबल, इनकी मीनिंग आपको पता है। एडिबल खाने योग्य होता है, है ना। अगर आप कुछ खाने को दिया जाए और अगर वो आप खा सकते हो तो आप उसे एडिबल बोलोगे। प्रेजेंटेबल क्या होगा, आपको एक मीटिंग में जाना है, आपने एक प्रोजेक्ट तैयार किया हुआ है और वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, तो आप उसे प्रेजेंटेबल बोलोगे ना। मान लो उसमें बहुत सारी मिस्टेक्स हैं तो क्या वो प्रेजेंटेबल होगा? नहीं है। मतलब वहाँ पे क्षमता की बात है उस प्रोजेक्ट की कि उसको दिखाया जा सकता है या नहीं। और क्रेडिबल मतलब क्या होता है बताइए, आपने पढ़ा होगा, आई बी एल ई लगा है, क्रेडिट हम सबको पता है। जब क्रेडिट पता है तो भैया क्रेडिबल जानने में क्या दिक्कत है। विश्वास योग ऐसा कुछ होता है क्या? हाँ जी, यही होता है। अगर आपको क्रेडिबल दिख जाए तो समझ जाना वहां पे विश्वसनीयता की बात चल रही है और हमने सिर्फ और सिर्फ ए बी एल ई या आई बी एल ई से पहचाना। यहाँ तक बात समझ में आई? चलिए आगे देखते हैं। अब आपको कभी ए एल मिल जाए, अच्छा इन्हें अल मत बोलना, एबल मत बोलना, फुल मत बोलना, इनको ऐसे ही वर्ड्स में बोला जाता है। सॉरी फॉर द मिस्टेक।
वर्ड्स नहीं बोलूँगा, जब भी आपको ऐसे रूट वर्ड दिखे या प्रीफिक्स सफिक्स दिखे तो उनको एक शब्द के तौर पे या एक वर्ड के तौर पे पूरा प्रोनाउंस नहीं किया जाता। तो अब बात करते हैं एल की। इसका मतलब पर्टेनिंग टू, पर्टेनिंग टू मतलब जुड़ा हुआ, कुछ ऐसा ही होता है। चलिए, जुड़ा हुआ भी हो सकता है, कोई और मीनिंग हो सकती है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। अब यहाँ पे बना रीजन, अब रीजन से बना दिया रीजनल। अब रीजन क्या होता है? किसी जगह को हम रीजन कहते हैं ना। अब सोच के देखो, R E G I O N, ठीक है, ये क्या बनेगा? जब मैंने जगह की बात करी मतलब प्लेस, और प्लेस मतलब नाउन, और यहाँ पे नाउन पे अगर मैंने ए एल लगाया तो वो बन गया रीजनल। अच्छा, अब एक बात और सोचने वाली बात है, वो ये कि अगर नाउन है तो नाउन से एडजेक्टिव भी बन सकता है। कुछ समझ में आ रहा है? ग्रामर में भी बहुत डीप में गया नहीं, लेकिन आपको बातें समझ में आने लगी, ठीक है। तो ये क्षेत्रीय हो जाता है या प्रादेशिक हो जाता है, इसको इस तरीके से आप याद रखिएगा। आपने कई बार सुना होगा ना, ऐसा बोलते हैं रीजनल रेडियो कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस, या आपने सुना होगा रीजनल कॉन्फ्रेंस, रीजनल मैनेजर, ये सारी चीज़ें सुनी होंगी। आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ध्यान से देखो भैया। मैनेजर है, मैनेजर एक नाउन है, है ना, एक प्रोफेशन की बात हो रही है या पर्सन की बात हो रही है। अब यहाँ पे अगर एक नाउन है, आपने रीजनल जोड़ दिया, सर जी नाउन के पहले क्या आता है? एडजेक्टिव आता है। दो नाउन एक साथ आ सकते हैं क्या? कभी नहीं आ सकते। तो ये बातें याद रखनी है। इसी तरीके से यहाँ बन गया ग्रामेटिकल एंड इमोशनल, इमोशन से बना इमोशनल। अब देखिए एफ यू एल सफिक्स है, यहाँ का मतलब अमूमन नॉट एबल फॉर होता है, ठीक है। अब जैसे fanciful, resentful, woeful and doubtful. अब कभी भी एफ यू एल लग जाए तो आप क्या बोल सकते हो कि भैया ऐसा मतलब पूरी की पूरी चीज को हम कवर कर रहे हैं, यही सेंस निकलता है ना। अब फैंसीफुल आपने बोला तो फैंसीफुल को आप क्या पूरा का पूरा नॉट एबल फॉर पे भी लेके जा सकते हो क्या? सोच के देखिए, बताइए। इसका मतलब क्या होता है? काल्पनिक। भाई फैंसी ड्रेस तो मतलब आप काल्पनिक कुछ कर रहे हो ना, तो वहां से फैंसीफुल बना दो। तो ऐसी कुछ बातें होती हैं। फिर I C and I C A L अगर आपको कभी कहीं लगा मिल जाए, इसका मतलब भी पर्टेनिंग टू होता है। जैसे म्यूजिक से बनाया म्यूजिकल, कहते नहीं है म्यूजिकल टू नाइट, अगर कभी आप रेस्टोरेंट वगैरह में गए हो तो वहाँ पे म्यूजिकल नाइट होती है। फिर इसी तरीके से मिथिक बना, मिथ से मिथिक बना, डोमेस्टिक, एंड then ये क्या है बताइए? चियास्टिक। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है परिवर्तन शैली का। ओके, चलिए अब आगे भी आ जाते हैं, उसको भी देखते हैं क्या क्या चीजें हो सकती हैं।
तो आपने कभी आई ओ यू एस या ओ यू एस देखा है तो आपको इसका मतलब हमेशा याद रखना है कि वो पहली चीज़ तो एडजेक्टिव होगा। इसके बाद क्या होगा? तो सर इसके बाद कैरेक्टराइज्ड बाई होगा, मतलब वहां पे किसी तरीके की कैरेक्टरिस्टिक होंगी, कैरेक्टर्स होंगे, ठीक है। अब इस यहाँ से क्या बन सकता है, जैसे आपने न्यूट्रिशन सुना है तो न्यूट्रिशन से बना न्यूट्रिशियस, स्टूडियस, है ना, स्टडी से बना दिया स्टूडियस, फिर पोर्टेंटस, तो ऐसे ही आपके वर्ड्स बनते हैं। फिर आपका I S H मिल गया, तो याद करो मैंने पिछले वीडियो में आपको I S T बताया, मैंने आपको I S M बताया, कुछ ऐसे चीज़ें बताई थी और वो नाउन बना रहे थे। अब यहाँ पे देखो I S H लगा, तो अगर ये लगा मिल जाए तो समझ जाना कि भैया यहाँ पे एडजेक्टिव है। अब एक बात आप समझिए, मैंने अभी तक आपको ग्रामर का जी भी नहीं पढ़ाया है, लेकिन आपके पास अगर आप ध्यान से सेशन देख रहे हैं, पिछला देखा है और उसके बाद ये देखा है, थोड़ा सा ग्रामर सेंस डेवलप हो रहा होगा। जिसके पास है उसको ये समझ आ रहा होगा कि वर्ड्स को देखते कैसे हैं। अब मेरा काम सिर्फ इतना नहीं हो सकता ना कि मैं आऊँगा और आपको बस वर्ड्स याद करा दूंगा और आप चले जाओगे खुश होके वाह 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 सब कुछ हो गया। ऐसा नहीं होता है, हमें चीज़ें समझनी होती हैं, वो चीज़ें काम कैसे कर रही हैं ये देखना होता है, ठीक है। तो I S H लगा तो हैविंग the quality of, मतलब किसी तरीके की क्वालिटी होना। एक और बात, मैंने जैसे बताता हूँ ना having the quality of, exact meaning भी बता सकता हूँ, बट मुझे नहीं लगता कि वो जानने की ज़रूरत है, क्योंकि चीज़ें हमेशा वैसी ही मिलेंगी ज़रूरी नहीं होता, आपको कॉमन सेंस पे काम करना होता है। और अगर ये चीज़ इस तरीके से समझ आ रही है कि आप डेली लाइफ में उसको कैसे बोलते हो, जैसे हमने कोई रैंडम सी डिश देखी तो उसको कहते हैं ना यार इसको ना ऐसे खाते हैं, मतलब एक हाथ से चाकू ले लिया और चम्मच ले ली फिर खा ली। टेक्निकल जाएंगे समझा ही नहीं पाएंगे, तो ऐसी वाली बात होती है और समझ भी नहीं पाएंगे, दोनों बातें हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ ना, फ्रेंडिश, चाइल्डिश, स्नॉबिश। और स्नॉबिश मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि स्नॉबिश का मतलब क्या होता है। वैसे स्नॉबिज्म भी होता है, स्नॉबरी भी होता है एंड स्नॉबी भी होता है। एंड स्नॉबिश का मतलब क्या होता है, नकचढ़ा, दम्भ भरा, ये सारी बातें हमने बताई थी। और एन ई एस एस बताया था, अगर पिछला सेशन देखा है कैसे काम करता है, तो ये सारी चीज़ें थी सर। उम्मीद करता हूँ आपको ये सफिक्स समझ आए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे क्या है, एक है एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है? देखो सर, यूपीएससी की अगर आपने कभी तैयारी करी है, कभी भी तैयारी करी है, तो आपको पता होगा कि वहाँ पे एक ऑप्शनल होता है, है ना। जब वहाँ पे एक ऑप्शनल होता है तो एक सब्जेक्ट होता है और सब्जेक्ट का नाम है एंथ्रोपोलॉजी। और यहाँ पे जब एंथ्रोपोलॉजी की बात करी जाती है तो यहाँ मानव विज्ञान कहते हैं, स्टडी ऑफ मैनकाइंड, ठीक है। तो ये याद रखना, कनेक्ट कर दिया आपके मैंने उससे, एमए वगैरह भी लोग करते हैं, that is another thing. खैर अब कुछ और चीज़ हो सकती है क्या? हाँ जी, इसको नृविज्ञान भी कहते हैं। अगर आप बोल पाएँ तो याद रखिएगा नृविज्ञान, या इसे मानव शास्त्र भी बोला जाता है। इतनी शुद्ध हिंदी जाने की जरूरत नहीं है।
तो सिनोनिम्स देख लेते हैं। तो एक है फोकलोर। फोकलोर क्या होता है? अच्छा, फोक तो आप सबको पता होगा, है ना। फोक कहते हैं फोक डांस, तो जब भी हम अपने लोकल लेवल पे देखते हैं तो कहते हैं भाई फोक डांस हमारे यहाँ का बहुत फेमस है। तो इसी तरीके से एक बनता है फोकलोर, इसका मतलब लोक साहित्य होता है। क्या होता है? लोक साहित्य। अब जो मेरा सेशन पहली बार देख रहा होगा वो कहेगा क्या पढ़ा रहे हो यार, अभी मानव विज्ञान की बात कर रहे थे, ठीक है, आप कह रहे हो लोक साहित्य। तो देखो मैंने एक बात बताई थी पिछले सेशन में, सिनोनिम का मतलब हूबहू नहीं होता, इसका मतलब होता है मिलता जुलता, ठीक है। तो ये बात याद रखना, काफी सारे लोग इसकी वजह से भी वोकैब याद नहीं कर पाते। अब यहीं से आ जाता है आपका सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी आपका शायद बीए में भी सब्जेक्ट रहा हो, आपने एमए वगैरह भी किया हो, तो वहाँ पे भी हमने सोशियोलॉजी पढ़ी थी। यूपीएससी की प्रिपरेशन में भी लोग सोशियोलॉजी ऑप्शनल लेते हैं और इसको भी समाजशास्त्र हिंदी में कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल की बात करते हैं, I believe he has started reading up anthropology, है ना, मुझे विश्वास है कि उसने एंथ्रोपोलॉजी पढ़ना शुरू कर दिया है। बस इतनी सी बात थी। चलिए आगे जाते हैं। फिर आया फिलेंथ्रोपी। अच्छा, आपने बिल गेट्स का नाम जरूर सुना होगा, है ना। हमारे देश में अंबानी जी हैं, ठीक है, गलत नज़रों से नहीं देखा जाता, इन्होंने भी बहुत दान किया है। फिर नागर साहब हैं, इंफोसिस, विप्रो, इन सब के जो फाउंडर्स हैं, ये क्या करते हैं सर? ये लोग बहुत सारा पैसा देते हैं। तो जो ये बहुत सारा पैसा देते हैं, तो ये जो काम हुआ वो कहलाएगा फिलेंथ्रोपी। पैसा ही मतलब ये इसको एकदम गांठ नहीं बांध लेनी किसी पैसे की बात है। ये लोग स्कूल बनाते हैं, चैरिटी बनाते हैं, तो कभी-कभी डायरेक्ट कैश भी देते हैं, कभी ऐसा सिस्टम बना देते हैं। तो इस जो काम होता है इसको बोलते हैं फिलेंथ्रोपी, या आप इसको ऐसा भी बोल सकते हो लव फॉर मैनकाइंड, मतलब जो एक मानव समाज है उसके लिए प्यार, तो उसके लिए अच्छा अच्छा करना। अच्छा का मतलब एजुकेशन पे आपने कुछ कर दिया, कॉन्टेक्स्ट जानना बहुत ज़रूरी होता है। आपने एजुकेशन पे काम कर दिया, आपने उनकी शादियाँ करा दी, या फिर आपने घर बनवा दिए, उनके बेसिकली अपलिफ्टमेंट का काम किया, तो हम इसको बोलते हैं फिलेंथ्रोपी। और फिलेंथ्रोपी जो करता है उसको क्या बोलते हैं वो हम जानेंगे आगे, ठीक है। तो चलिए सिनोनिम्स की बात करते हैं। तो सर चैरिटी हम सबको पता है, तो उसका मीनिंग शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक होता है एल्ट्रुइज्म। जब एल्ट्रुइज्म होता है तो इसको बोलते हैं परोपकारिता, ठीक है। फिर आया फंड। फंड को कैसे यूज करते हैं आपको समझाता हूं, ध्यान से समझना। देखिए सर, जब फंड की बात करी जाती है तो एक तो फंड मतलब होता है पैसा, ठीक है। एक चीज और होती है, जब सिर्फ पैसे की बात करी जाएगी तो सर ये नाउन बन जाएगा, ठीक है। अब आपने एक बात सुनी होगी फंड रेजिंग, फंड रेजिंग की जब बात करी जाएगी तो इसका मतलब क्या होता है कि मतलब आप किसी चीज के लिए पैसा रेज कर रहे हो। अच्छा, एक चीज और होती है, हम फंड को एज अ वर्ब भी यूज करते हैं। जैसे कहते नहीं है this startup is funded by, तो यहाँ पे फंडेड क्या है भाई, नाउन ही जाएगा ना, मैं पैसे में बोल रहा हूँ एक अलग बात है। तो ये भाई याद रखना, कोई चीज नाउन भी हो सकती है और वो क्या हो सकती है, वर्ब भी हो सकती है, वो शायद एडजेक्टिव भी हो सकती है, डिपेंड करता है उसको सेंटेंस में कैसे यूज किया गया है। इसके बाद आया रिलीफ, तो आपको पता है रिलीफ का मतलब आराम होता है, आपको दर्द वगैरह कभी हुआ होगा तो पता है। अच्छा, रिलीफ फंड भी होता है, ये भी याद रखना। रिलीफ पहुंचाई मतलब कुछ समस्या चल रही थी वो सही कर दी तो भी रिलीफ यूज करते हैं। एंटोनिम्स की बात करें तो हर्ट हुआ एंड इंजुरी, मतलब हर्ट मतलब भैया दुख था, दर्द था, हटा दिया तो आपका हर्ट हुआ। Example, you can abandon more money for philanthropy. इसका हिंदी मीनिंग क्या है ये आप सोचिए, बाकी मैंने आपको बता दिया। तो ज़्यादा हिंदी में जाना जरूरी है मैं नहीं मानता, लेकिन मैं आपको बस मीनिंग जरूर बता देता हूँ। देखिए सर, अबंडन का मतलब होता है रोक देना, खाली करना, बहिष्कार करना या फिर परित्याग करना, ठीक है। तो ये फिलैंथ्रोपी हो गया। अब मिसैंथ्रोप की बात करते हैं। तो देखिए फिल मैंने आपको इनिशियली बता दिया था जब मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा था, है ना, और मैंने बताया था लव फॉर मैनकाइंड या फिर लव बोला। अब मैंने आपको मिसीन भी बताया था इनिशियली, और मैंने यहाँ पे बताया था टू हेट। कुछ याद आ रहा है? सब कनेक्ट करता जाऊंगा पिछला जो भी पढ़ा था। तो जब मिसन की बात करी तो यहाँ पे टू हेट यानी मिसेंथ्रोप। अब देखो गौर से, एंथ्रोप यहाँ लगा है, है ना। जब एंथ्रोप लगा तो एंथ्रोप के बारे में क्या बताया था, मैनकाइंड बताया था। और देखो पहले जो वर्ड पे आए थे एंथ्रोपोलॉजी, तो यहाँ पे भी आपको एंथ्रोप दिख रहा था। मैंने क्यों नहीं बताया, क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले ही तो बता के आया था ना, तो इतना तो याद रख सकते हो, जैसे जैसे होगा तो भूल सकते हैं। तो मिसीन या मिस बना, मीसो बना, तो यहाँ पे हेट की बात आ गई। एंथ्रोप का मतलब मैनकाइंड हो गया, मतलब जो मैनकाइंड से नफरत करता है उसे मिसेंथ्रोप कहते हैं। जैसे one who hates his fellow mortal, ठीक है, तो भैया फेलो मोर्टाल का मतलब क्या होता है, जो उसके आसपास लोग रहते हैं, जिनके साथ वो रहता है, हम उसके लिए यूज करते हैं फेलो मोर्टाल। ये बात याद रखना, ठीक है। आपने सुना होगा फेलो वर्कर होता है, फेलो सिटीजन्स होता है, फेलो फीलिंग्स होती हैं, fellow employees, fellow traveller, fellow countryman. तो इसी तरीके से फेलो मोर्टाल्स भी होता है, ये बात याद रखना। काफी सारे वर्ड्स बनते चले जाते हैं, ठीक है। फेलो का मतलब व्यक्ति भी होता है। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अब हम सिनोनिम की बात कर लेते हैं। तो देखिए सिनोनिम में पहला बना साइनिक। साइनिक का मतलब क्या होता है सर? साइनिक का मतलब होता है दोषदर्शी या फिर निंदक।
ठीक है, निंदक कैसे, दवा वगैरह में भी यूज किया जाता है तो उसको निंदक बोल सकते हैं। Is that understood? या फिर एक वर्ड और होता है, मैं आपको बना के दिखाता हूँ। सी वाई एन आई सी लगा है, आप इस पे I S M जोड़ दो। अब I S M जोड़ोगे तो ये नाउन बन जाएगा, और नाउन कौन सा बन जाएगा बताओ बताओ बताओ। ऐसा कोई नाउन होता है क्या जिसे आप टच नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हो? बताया था, याद कर लो। तो ये निराशावाद हो जाता है। फिर हेटर, नफरत करने वाला, और ईगोटिस्ट तो मैं समझा चुका हूँ पिछली वीडियो में, तो अब मैं यहाँ तो नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो पिछला वीडियो जाके जरूर देखें। एंटोनिम्स की बात करते हैं तो पहला बना आपका बिलीवर, तो जो विश्वास करता है उसे हम बिलीवर कहते हैं। फिर बना ह्यूमैनिटेरियन, अब ह्यूमैनिटेरियन ह्यूमन की बात है, ठीक है। फिर टेरियन लगा है, कुछ और हो सकता है क्या, सोच के देखो भैया, मीनिंग निकाल के देखो, इंसानों से जुड़ा है, कनेक्ट करा रहा हूं तो सोच के देखो, इंसानों से जुड़ा है, हाँ जी। ए एन मैंने बताया है क्या अभी तक, पलट के देख लो, अगर बताया है तो ठीक, नहीं भी बताया तो यार मानवीय ही होता है ह्यूमैनिटेरियन, ठीक है। ह्यूमैनिटेरियनिज्म भी होता है, आप यहाँ पे I S M को ऐड कर दीजिए तो। और एक चीज़ और होता है, कभी-कभी आपने देखा होगा किसी को जेल हुई है और उसको रिगोरस इम्प्रिजनमेंट हुआ, मतलब एक बहुत ही कठिन सी जेल में भेजा गया कि तुम्हें ऐसा काम करना है। फिर क्या होता है कि बोल देते हैं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे आपकी सज़ा कम करी जाती है, तो मतलब मानवीय आधार पे, मतलब तुम हो तो इंसानी, तो ऐसी सज़ा आप नहीं करते, और ऐसे वर्ड्स आपको न्यूज़पेपर में मिलते हैं। अब देखो सर, भले स्लाइड के हिसाब से हम तीसरी स्लाइड में हैं और सिर्फ हमने मिसेंथ्रोप तक आए हैं, लेकिन मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताता रहता हूँ, इसलिए लाइक बनता है और जुड़िए ज़रूर, सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। चलिए आगे आते हैं। Example, I have been a complete misanthrope, I hate humans, मैं इंसानों से नफरत करता हूँ, हो सकता है थैनोस हो। <laughs> चलिए अब मिसेंथ्रोपिस्ट हो गया, जब मिसेंथ्रोपिस्ट हो गया तो फिलेंथ्रोपिस्ट भी हो सकता है, हो सकता है कि नहीं बताओ। अभी मैंने फिल बताया था ना, फिलेंथ्रोपी, तो भैया जो पर्सन ये काम करता है उसको फिलेंथ्रोपिस्ट बोलते हैं। और जैसे मैंने आपको मिसेंथ्रोप बताया तो इसी तरीके से आप मिसेंथ्रोपिस्ट भी कर सकते हो, जो इस पर्सन को, जो एक पर्सन होता है उसे कहते हैं। Is that understood? चलिए, तो मतलब वन who hates और मिसट्रस्ट ह्यूमन काइंड, ठीक है, जो नफरत करता है, मिसट्रस्ट करता है ह्यूमन काइंड। सिनोनिम्स की बात करें, फ्लॉटर, क्या बोलते हैं? फ्लॉटर। कुछ लोग इसे फ्लाउटर बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बोलो, समस्या नहीं है सर, ये बात याद रखिएगा। काफी सारे लोग प्रोनाउंसिएशन में परेशान रहते हैं, मैं कहता हूँ नहीं, प्रोनाउंसिएशन नहीं होता वैसे, ठीक है, आप बोलना सीखिए, गलत बोलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्लाउटर मतलब हंसी उड़ाने वाला। फिर आया डिट्रैक्टर। अब कुछ लोगों को एक बार में ये लगा होगा डिस्ट्रैक्टर, सर डिस्ट्रैक्टर नहीं है, डिट्रैक्टर है। याद स्पेलिंग को देना, काफी बार लगभग स्टार्टिंग में एक जैसे वर्ड लगते हैं और हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो डिट्रैक्टर मतलब होता है आलोचक, ठीक है, ये याद रखना। आ, फिर डिसबिलीवर, अब डिस लगा है, इसको भी मैं समझा देता हूँ। जब भी आपको कभी डिस लगा मिल जाए तो समझ जाना कि आप किसी चीज से हट रहे हो, ठीक है, इस बात को समझना। तो डिसबिलीफ कह देते हैं या आप डिसकनेक्ट हो रहे हो तो हम वहां पे इसको यूज करते हैं, जैसे डिसबिलीफ, डिसबिलीविंग, डिसबिलीविंगली, ऐसे वर्ड्स बनते हैं। Is that understood? Hindi में बात करें तो अविश्वास करना होता है। एंटोनिम आपको पता ही है, बिलीवर बना दो। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, the moral corruption he saw around him made him misanthropic. अब मॉरल करप्शन क्या हो गया, मतलब भैया नैतिक रूप से आदमी करप्ट है। एक तो कि पैसा ले रहा है और पैसे में भी ऐसा ले रहा है कि कोई दस रुपए कमाता है और उसके ऊपर ब्याज व्याज लगा के तुम उसे तीस रुपए वसूल रहे हो, तो उसे मॉरल करप्शन आप बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका मिसेंथ्रोप हो गया। इसके बाद मिसेंथ्रोपिक बना, आईसी लगा, मैंने आपको बताया था आईसी और आईसीएएल लगे तो क्या बनता है, बताया था ना, वो याद रखो। अब मैं मिसेंथ्रोपिक की बात करता हूँ, तो मिसेंथ्रोप हो गया, मिसेंथ्रोपिस्ट हो गया। अब हम बात करेंगे मिसेंथ्रोपिक। तो भैया चीजें आसान लग रही हैं कि नहीं लग रही, ये एक बार बता दो। काफी तेजी से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन चीजें समझ में भी तो आनी चाहिए। तो चलो अब यहाँ तक आ गए तो इसको भी देख लेते हैं, मिसेंथ्रोपिक क्या होता है। देखिए सर, मिस एंथ्रोप ये तो समझ में आता ही है, और आगे आएंगे तो देख पता चला characterised by a hatred और मिसट्रस्टफुल स्कॉर्न फॉर ह्यूमन काइंड। बड़ा खतरनाक था, इसका मतलब मानव द्वेषी ही होता है। ठीक है, बहुत सिंपल सी बात। और आईसी लगा है तो आपको पता है कि ये एडजेक्टिव होगा, इनिशियली बता दिया था आपको। सिनोनिम्स देखें, इनह्यूमन, ठीक है, anti social, egoist, egotistical and eremitic. अब देखो इनह्यूमन लगा है मतलब मानवीय और अमानवीय हो गया। एंटी सोशल तो कोई आदमी सोशली लोगों से जुड़ता है और कोई सोशली चीजों को पसंद ही नहीं करता है, तो जब पसंद नहीं करता है तो हम उसको एंटी सोशल कह देते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका ईगोइस्टिक वो बता चुका हूं, ईगोटिस्टिकल समझा चुका हूं। अब आया एरोमेटिक। अच्छा, यहाँ से काफी सारे वर्ड्स बनते हैं, आप एरामाइट भी बोल सकते हो, उसे तपस्वी बोलते हैं। ठीक है, तो एरोमेटिक आप थोड़ा आइडिया लीजिए क्या हो सकता है, आईसी आपको बताया है क्या होता है। ठीक है, एंटोनिम्स की बात करें तो ह्यूमैनिटेरियन अभी अभी बताया, फिलेंथ्रोपिक आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि फिल पता है, एंथ्रोपिक पता है, आईसी पता है, कॉमन सेंस आपका स्ट्रांग है, मुझे पता है। एंड यहाँ पे सोशेबल आ गया और देखिए आई बी एल ई और ए बी एल ई आपको समझा के आया था, आप आइडिया खुद ले लेंगे इसका मीनिंग क्या है, आप बहुत इंटेलिजेंट है। ठीक है, एग्जाम्पल की बात करते हैं, his father was a misanthropic but successful businessman. ठीक है, समझ आई बात। अब मुझे ना ऐसा मेरा काम आसान होगा कि जहां मैं एक तरफ आपको टेक्निकलिटी पे लेके जाऊंगा, वहीं मेरा कुछ काम आसान होगा कि मुझे बहुत सारे वर्ड्स बताने नहीं पड़ेंगे, मुझे सिर्फ याद दिलाना पड़ेगा कि देखो आईसी बताया था, आईसीएल बताया था, आईबीएलई बताया था, और आप कनेक्ट करना शुरू कर दोगे। इसी को तो कहते हैं कनेक्टिंग the dots. ये।
ठीक है। अब आया मिसेंथ्रोपी, हेट्रेड फॉर मैनकाइंड, तो इसको देख लेते हैं ये क्या है। तो मिस पता है, एंथ्रोप पता है, तो मिसएंथ्रोपी क्या हो गया भैया, मैनकाइंड से नफरत करना। सिनोनिम बिटरनेस, बिटरनेस मतलब बिटर मतलब खट्टा भी होता है, और बिटरनेस लगा दिया तो कहते हैं ना ये मेरे और उसके बीच में वो खट्टापन आ गया। खट्टापन मतलब सिरका नहीं डाल दिया किसी ने, खट्टापन मतलब आ गया कि मतलब अब दोनों की बनती नहीं है, द्वेष है, थोड़ा सा समस्याएं आ गई बीच में, उसे बोलते हैं। फिर आया आपका डिस्ट्रस्ट, डिस आपको समझा के आया हूँ, ट्रस्ट का मीनिंग आपको पता है। फिर आया डाउट और फिर आया पैसिमिज्म, ये शायद आपको ना पता हो तो पैसिमिज्म आपको बता देता हूँ। तो भैया देखो, जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा, चलो एक एग्जांपल देता हूँ, आपने सुना होगा शायद I am more optimistic than the most, ठीक है, मतलब मैं बहुत ही ज़्यादा आशावाद हूँ या आशावादी हूँ। तो इसी तरीके से जब वहाँ पे ओपी लगा के मैंने ऑप्टिमिस्टिक बनाया या ऑप्टिमिज्म बनाया तो वहाँ पे आशावाद की बात है। लेकिन जब मैंने पैसिमिज्म बोला तो यहाँ पे सर निराशावाद बनाया, पैसिमिस्टिक बोल दूंगा तो निराशावादी हो जाएगा। और आपने वर्ड एक और सीख लिया, बताए चार थे तैयार सात आठ हो गए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वो आपको पसंद आ रहा होगा और अपने लिए ताली बजाओ एक बार कि आपने काफी ज्यादा सीखा है। चलिए एंटोनिम की बात करते हैं तो बिलीव, सर्टेनिटी, कॉन्फिडेंस, फेथ, ये हो गए और ये सारे वर्ड्स आपको पता होंगे। मुझे नहीं लगता मुझे इनकी हिंदी बताने की जरूरत है, कुछ ना कुछ तो रिपीट भी होते हैं। Example, he was shunned because of his miserable misanthropic nature. Shunned की मीनिंग बताऊंगा, बाकी आइडिया आप ले लो कि क्या हो सकता है। अच्छा, शंड होता है, शनिंग भी होता है, इसका मतलब कन्नी काटना होता है, या इसका मतलब होता है कि थोड़ा शौक हो गया या पसंद नहीं आया, वैसे भी बोलते हैं, ठीक है, उस सेंस में बोलते हैं, कॉन्टेक्स्ट में बोलते हैं। अब देखो मिसोजिनी, क्या बोलते हैं, मिसोजिनी। कुछ लोग इसे बोलेंगे मिसोजिनी, मिसोगाइनी, it's not misogyny और मिसोगाइनी, सिर्फ मिसोजिनी बोल दो, बहुत है। अब देखो यहाँ पे भी मिसो कुछ बताया था, मिसीन, मीसो स्टार्टिंग में, गाइनी भी आपको इनिशियली बता दिया था, वुमन, आप इंटेलिजेंट हो, आपको पता है इसका मीनिंग क्या होता है। तो hatred for woman, synonym sexism, bigotry, intolerance. Sexism, अच्छा सेक्सिज्म जब वर्ड लगा तो क्या होगा, देखो सर जब भी ऐसे वर्ड्स आपको लगे मिल जाए तो समझ लेना कि डिफरेंस किया जा रहा है, बायस्ड हो रहे हैं, भेदभाव किया जा रहा है सेक्सिज्म का, ठीक है, आईएसएम लगा है। अच्छा, फिर उसके बाद आया बिगटरी, आपने बिगट सुना होगा, काफी बार ये वर्ड यूज होता है न्यूज़पेपर में, बिगट या बिगटरी। तो यहाँ पे बिगटरी का मतलब हटी होता है, बेअदब होता है, जो बहुत जिद्दी होता है और पसंद नहीं करता दूसरों को, उसे बिगटरी बोलते हैं। इंटॉलरेंस तो भैया न्यूज़पेपर में बहुत पॉपुलर था।
है ना, मतलब अब झेला नहीं हो रहा, उसके बोलते हैं इंटॉलरेंस। देश में इंटॉलरेंस फैल रहा है, ऐसे बहुत न्यूज़ आर्टिकल्स आए थे। तो ये बात हो गई यहाँ। उसके बाद एंटोनिम्स की बात करें, मिसेंड्री एंड फिलोजिनी। अच्छा, अब मिसेंड्री की बात करें तो आप बताओ एंड्रोज, एंड्रोज कुछ बताया था क्या मैंने? याद करो, इनिशियली कुछ बताया ही होगा, ऐसा नहीं काम चलेगा भैया, बताओ क्या हो सकता है। तो मिस तो यहाँ पे दिख रहा है, है ना। तो जब मिस मिसेंड्री की बात करते हैं तो हम उसको कहते हैं एक बार में एक पत, पति रखने की प्रथा। और फिलोजिनी, फिल आपको बताया था मैंने, तो सर जब फिल बताया था तो आपको ये भी पता होगा कि फिल का मतलब प्यार होता है, है ना, लव फॉर मैनकाइंड कुछ था। और जिनी मीन्स या गाइनी मीन्स क्या बताया था, ये बताया था वुमन के बारे में, तो आपको पता चल गया इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। तो when women write about misogyny they do it for the standpoint of victims. फिर मिसोगैमी हो गया, तो मिसोगैमी को क्या बोलते हैं या मिसोगमी को क्या बोलते हैं, हेटर्ड ऑफ मैरिज, जो शादी से नफरत करता है उसे बोलते हैं। और गैमोस का मतलब कभी लगा मिल जाए, इनिशियली बता दिया था आपको कि मैरिज से जुड़ा हुआ होता है। Example, the 45 year old man who is misogamy still remain single, आज भी सिंगल है, ठीक है, मतलब शादी से नफरत करता है इसलिए आज भी सिंगल है। तो ये सर था आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आपने आखिरी तक जुड़े हैं तो आपने काफ़ी कुछ सीखा है, आपका कॉमन सेंस डेवलप हो रहा होगा, ग्रामर सेंस भी डेवलप हो रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जुड़िए मेरे साथ, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Have a nice day.